नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में हम दिस्कस करेंगे कि लेंजोल कैपसूल का उप्योग किन कंडीशन्स में किया जाता है। लेंजोल कैपसूल को कैसे लेना चाहिए और लेंजोल कैपसूल की वजह से क्या साइड इफेक्स हो सकते हैं। लेंजोल कैपसूल पेट में उत्पन होने वाले एसिद की मात्रा को कम करता है। लेंजोल कैपसूल का उपयोग पेट में जलन होने पर, पेट में गैस बनने पर, बधजमी होने पर, खटी दकारे आने पर, सीने में जलन होने पर और पेट में अलसर होने पर लेंजोल कैपसूल का उपयोग किया जाता है. लेंजोल कैपसूल को डॉक्टर एंटी बायोटिक दवाओं या अन्य दवाओं के साथ दवाओं की वजह से होने वाले साइड इफेक्ट्स को कम करने के लिए भी लेने की सलाह दे सकता है जैसे दर्द को कम करने के लिए उपयोग की जाने वाली दवाओं की वजह से पेट में जलन, पेट में दर्द या पेट में अलसर हो सकती है इसलिए इन side effects को रोकने के लिए भी आपका डॉक्टर लेंजोल कैपसूल को दर्थ की दवाओं के साथ लेने की सलाह दे सकता है। ज्यादा तर एंटी बायोटिक दवाओं के सामानने side effects में उल्ती आना, उल्ती आने का मन होना और पेट में गैस बन सकती है। इसलिए एंटी बायोटिक दवाओं की वजह से ये side effects ना हो। इसलिए आपका डॉक्टर लेंजोल कैपसूल को एंटी बायोटिक दवाओं के साथ भी लेने की सलाह दे सकता है। इसके अलावा लेंजोल कैपसूल का उपयोग कुछ मेडिकल कंडीशन्स जैसे गैस्ट्रिक अलसर, एसिड रिफलक्स और जोलिंगर एलिसन सींड्रोम को ट्रीट करने के लिए भी किया जाता है। जोलिंगर एलिसन सींड्रोम एक ऐसी स्थिती है, जिसमें पेट में एसिड का उत्पादन बहुत अधिक होता है। लेंजोल एक ब्रैंड नेम है। लेंजोल कैपसूल के अंदर सॉल्ट कंपोजीशन लिंसों प्राजोल होता है। लेंजोल कैपसूल 15 mg व 30 mg की स्ट्रेंथ में अवेलेबल है। अब हम डिसकस करेंगे की लेंजोल कैपसूल को कैसे लेना रेकमेंडेड होता है। 18 वर्ष से अधिक उम्र के ज्यादातर व्यक्तियों को डॉक्टर लेंजोल 15 mg या 30 mg कैपसूल को दिन में एक बार और सुबह खाली पेट लेने की सलाह देते है। लेंजोल कैपसूल को खाना खाने से कम से कम एक घंते पहले लेना चाहिए। लेकिन लेंजोल कैपसूल की खुराक उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है। इसलिए आपको लेंजोल कैपसूल को लेने से पहले डॉक्टर से परामर्ष लेना चाहिए। और डॉक्तर की सलाह के बिना लेंजोल कैपसूल को नहीं लेना चाहिए। अब हम डिसकस करेंगे कि लेंजोल कैपसूल की वजह से क्या साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं। वैसे तो ज्यादातर व्यक्तियों में लेंजोल कैपसूल की वजह से कोई साइड इफेक्ट्स नहीं होते हैं। लेकिन कुछ परसंट व्यक्तियों में लेंजोल कैपसूल की वजह से कुछ सामानने साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं। जैसे पेट में दर्द, पेट से गैस निकलना, मुझ में सूखापन, सिर्दर्द, शरीर की मास पेसियों या जोडों में दर्द होना, चक्कर आना वद दस्त होने की समस्या हो सकती है। इसके अलावा लैंजोल कैपसूल की वजह से कुछ व्यक्तियों में कब्स की समस्या भी हो सकती है। कई बार लेंजोल कैपसूल को लेने से ओस्टियो पोरोसिस होने का जोखिम अधिक हो जाता है ओस्टियो पोरोसिस होने पर शरीर की हड्डिया बहुत ही कमजोर वा अंदर से खोखली हो जाती है लेंजोल कैपसूल की वजह से ओस्टियो पोरोसिस तभी होता है जब लेंजोल कैपसूल का सेवन लगातार, एक साल या उससे अधिक समय के लिए किया जाए। अगर आप दिन में कई बार लेंजोल कैपसूल का सेवन करते हैं, तो इसकी वजह से भी ऑस्टियो पोरोसिस होने का रिस्क अधिक हो जाता है। अगर आप दिन में कई बार या लंबे समय से लेंजोल कैपसूल को ले रहे हैं, तो आपको कैलशियम और विटामिन D के सप्लीमेंट्स डॉक्तर की सलाह के अनुसार लेते रहना चाहिए, ताकि ऑस्टियो पोरोसिस होने के जोखिम को कम किया जा सके, या आपको कैलशियम से भरपूर खादे पदार्थों का सेवन भरपूर मात्रा में करना चाहिए, और विटामिन D के लिए हर रोज 10 से लेकर 15 मिनट सुबह की धूप में बैठना चाहिए, अब हम जानेंगे कि क्या प्रेगनेंट महिलाएं और स्तनपान करा रही महिलाएं लेंजोल कैपसूल को ल स्तनपान करा रही महिलाओं को लेंजोल कैपसूल को लेने की सलाह दे सकता है, इसलिए प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को लेंजोल कैपसूल को लेने से पहले डॉक्टर से परामर्ष लेना चाहिए, और डॉक्टर की सलाह के बिना प्रेगनेंट मह और स्तन्पान करा रही महिलाओं को लेंजोल कैपसूल को नहीं लेना चाहिए। वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका लेंजोल कैपसूल से समबन्धित कोई प्रश्न है तो आप